नमस्का दोस्तों मैं निशा जारवाल राजारिन दिले में वाईर प्रदूशन तेज़े बढ़ रहा है इसे बीज भाती जन्ता पार्टी के दो बड़ी निता सोंबार कालंदी कुंज थित यमुना घाट का दौरा करने पहुचे जहां उनके साथ कई अधिकारी भी मौजू रहे यमुना में प्रदूशन का स्तर कितना है साथ ही नदी में बर्व जैसी सफेचादन अजर आई रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विरेंद्र सचदेवा और सांसद मनोज दिवारी दोनों ने यमुना घाट का दौरा किया और प्र बथर पिर अधेत दोड़काश विरेंद्र ने राच्टे देख नदी में आगे ही अधिए अधिताध का उनकिए प्रदूशन के व्या जिए नदीने बसेफेलेंगा तोटन फिरेंगाइस सब्स्या ने प्रदकन के प्रदेख्ञ मात्वाज़न के श्राफ़ प्रस्तर में दोनों इस दोरान नाव पर सवार हुए और उनके साथ कुछ अधिकारी भी मौजुद थे जिन्होंने यमुना में प्रदूशन के स्तर के बारे में जाना वीडियो में देखा जा सकता है कि एक ही नाव पर भाज़ापा के दोनों नेता नजर आ रहे हैं जो पानी पी रहे हैं जानवरों के लिए में कितना जलाता है वो चट पे बहने यहांगे डुक्की लगाएंगी शरम की बाद है इसको भी कैसा काला साला हुआ है बता दे कि दिल्ली के मौसम में तेजी से बदलाव जा रही है सुभा और शाम के समय मौसम साफ और सुहाना लगने लगा है हलाकि सुभा के समय अब हलका ठंड का एसास भी होता है दूसी तरफ दिल्ली में वाई प्रदूशन का स्तर पिछले कुछ दिनों के दोरान बढ़ गया है दिल्ली का Air Quality Index खराब स्तर तक पहुच गया है कुछ इलाकों में तो यह स्तर बहुत खराब हो गया है मौसम के बदले इस तेवर के बीच पहली बार यमुना नदी में जाग बड़े पैमाने पर दिखाई दिया अब यही बात मिनको बताते हैं कि दिल्ली सरकार की इसलाप पुरवाही को अड्रेस करना चाहिए अब यहाँ आवाँ देखो आप तो इसको गलती से लोग कुछ और भी सबस सकते हैं वीडियो में पैसलाइगा इस मामले को लेका दिल्ली बीजेपी के नेता सोंबर को यमुना नदी का मुआयना करने पहुचे आप भी देखे वाया वीडियो कमेंट से बता अपने विचा आप लोग उतर जाईए आप लोग उतर जाईए आप लोग उतर जाईए झाल झाल